नमस्कार बच्चों, आशा करती हूँ अच्छे होंगे आप सब। बच्चों, हमने भाग एक उद्योग पाठ कक्षा आठ का किया था भूगोल की पुस्तक का। आज हम उसी पाठ का भाग दो करने वाले हैं। भाग एक में आपने उद्योग की परिभाषा, उद्योगों का वर्गीकरण, उद्योगों की अवस्थिति के कारक और प्रमुख औद्योगिक प्रदेशों के बारे में जाना था और भारत का सबसे प्रमुख उद्योग लौह इस्पात उद्योग का हमने चर्चा की थी। बच्चों, आज हम उसी चर्चा को आगे ले जाएँगे और भारत के एक निजी उद्योग जिसे Tata iron and steel Jamshedpur के नाम से जाना जाता है या साधारण शब्दों में कहें हम तो टिस्को कह के हम उसे पुकारते हैं। तो आज हम उसके बारे में चर्चा करेंगे और उसके बाद हमारा सूती वस्त्र उद्योग। तो आओ बच्चों, हम अपनी चर्चा शुरू करते हैं। Tata iron and steel company TISCO Jamshedpur. उन्नीस से पूर्व भारत में केवल एक इस्पात का कारखाना था, Tata iron and steel company limited TISCO. ये निजी स्वामित्व में था। स्वतंत्रता के पश्चात सरकार ने यह कार्य अपने हाथ में लिया और बहुत से लौह इस्पात संयंत्र स्थापित किए। झारखंड में स्वर्णरेखा और खरकई नदियों के संगम के समीप साकची में सन 1907 में टिस्को की शुरुआत की गई थी। भौगोलिक रूप से जमशेदपुर देश में लोहा इस्पात केंद्र के रूप में सर्वाधिक सुविधाजनक स्थान पर है। साकची को कई कारणों से इस्पात संयंत्र स्थापित करने के लिए चुना गया। वो कारण हम शुरू कर रहे हैं। पहला, ये स्थान बंगाल नागपुर रेल मार्ग पर काली माटी स्टेशन से मात्र 32 किलोमीटर की दूरी पर था। ये स्थान लौह अयस्क, कोयला और मैंगनीज निक्षेपों के साथ साथ कोलकाता के निकट भी था। विशाल बाजार कोलकाता में उपलब्ध था। टिस्को को झरिया कोयला क्षेत्र से कोयला और उड़ीसा तथा छत्तीसगढ़ से लौह अयस्क, चूना पत्थर, डोलोमाइट और मैंगनीज प्राप्त होता है। खरकई और स्वर्णरेखा नदियों से पर्याप्त जल की आपूर्ति होती है।
सरकारी प्रोत्साहनों से इसे पर्याप्त पूंजी उपलब्ध हुई। तो ये सब इस उद्योग को स्थापित करने के कारक थे। मैंने आपको पिछले पाठ में कारकों के बारे में बताया था। जमशेदपुर में टिस्को की स्थापना के बाद कई अन्य औद्योगिक संयंत्र स्थापित किए गए। इनमें रसायन, इंजनों के पुर्जे, कृषि उपकरण, मशीनें, टिन की चादरें, केबल और तार का उत्पादन किया जाता है। भारत में लोहा इस्पात उद्योग के विकास से त्वरित औद्योगिक विकास आरंभ हुआ। भारतीय उद्योगों के लगभग सभी क्षेत्र अधिकांशतः अपने आधारभूत अवसंरचना के लिए लोहा इस्पात उद्योग पर निर्भर हैं। भारतीय लोहा इस्पात उद्योग में बृहत समाकलित इस्पात संयंत्रों के साथ साथ लघु इस्पात मिल भी सम्मिलित है। इसमें द्वितीयक उत्पादक, रालिंग मिल और सहायक उद्योग भी शामिल है। बच्चों, इस मानचित्र को देखो। यहाँ जमशेदपुर में लोहा इस्पात उद्योग की अवस्थिति को दिखाया गया है। ये मानचित्र पैमाने पर नहीं है। इसमें आपको टाटा इस्पात कार्य, टाटा नगर रेलवे स्टेशन दिख रहा है। आप देख सकते हो, बिल्कुल रेलवे स्टेशन के नज़दीक ही यह उद्योग स्थापित किया गया। यहाँ आपको दो नदियाँ भी दिख रही हैं बच्चों, स्वर्णरेखा नदी, खरकाई नदी। इन्हीं दोनों नदियों से इस उद्योग को जल प्राप्त होता है। आओ बच्चों, अब हम बात करते हैं पिट्सबर्ग की। ये संयुक्त राज्य अमेरिका का एक महत्वपूर्ण इस्पात नगर है। पिट्सबर्ग के इस्पात उद्योग को स्थानीय सुविधाएँ उपलब्ध हैं। कच्चा माल जैसे कोयला पिट्सबर्ग में ही उपलब्ध है, जबकि लौह अयस्क मिनेसोटा की लोहे की खानों से प्राप्त होता है, जो पिट्सबर्ग से लगभग 1500 किलोमीटर दूर है। इन खानों और पिट्सबर्ग के बीच नौ परिवहन का सर्वोत्तम मार्ग ग्रेट लेक्स जलमार्ग आता है। क्या आप जानते हो बच्चों, ग्रेट लेक्स के नाम सुपीरियर, ह्यूरन, ओंटारियो, मिशिगन और ईरी है। इन पाँचों झीलों में से सुपीरियर झील सबसे बड़ी है, जो अन्य की तुलना में उच्च ऊर्ध्व प्रवाह पर स्थित है।
ये अयस्क के नौ परिवहन हेतु सस्ता मार्ग है। ग्रेट लेक से पीट्सबर्ग क्षेत्र तक लौह अयस्क रेलगाड़ियों से लाया जाता है। ओहियो, मोनोंगहेला और एलघनी नदियों से पर्याप्त जल प्राप्त होता है। आज पिट्सबर्ग में बहुत कम बड़े इस्पात मिल हैं। ये मिल पिट्सबर्ग के ऊपर मोनोंगहेला और एलघनी नदी की घाटियों में तथा पिट्सबर्ग के नीचे ओहियो नदी के सहारे स्थित हैं। परिष्कृत इस्पात स्थल और जल दोनों मार्गों द्वारा बाजार में भेजा जाता है। पिट्सबर्ग क्षेत्र में इस्पात मिलों के अतिरिक्त कई अन्य कारखाने हैं। ये रेल, रेल पटरी उपकरण और भारी मशीनों के उत्पादन में इस्पात का प्रयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। आओ बच्चों, अब हम सूती वस्त्र उद्योगों की चर्चा करें। आपको लोहा और इस्पात उद्योग समझ आ गया होगा। बच्चों, टेक्सटाइल शब्द वस्त्र उद्योग के लिए प्रयोग किया जाता है। शब्द टेक्सटाइल लैटिन के टेक्सियरे से व्युत्पन्न किया गया है, जिसका अर्थ बुनना होता है। धागे से कपड़े की बुनाई एक प्राचीन कला है। कपास, ऊन, सिल्क, जूट और पटसन का प्रयोग वस्त्र निर्माण में होता है। उपयोग में लाए गए कच्चे माल के आधार पर वस्त्र उद्योग का वर्गीकरण किया जाता है। रेशे वस्त्र उद्योग के कच्चे माल हैं। रेशे प्राकृतिक या मानव निर्मित हो सकते हैं। प्राकृतिक रेशे कौन से होते हैं बच्चों? जैसे ऊन, सिल्क, कपास, लीनन और जूट। और मानव निर्मित रेशे कौन से होते हैं बच्चों? नाइलॉन, पॉलिस्टर, एक्रेलिक और रेयान। सूती वस्त्र उद्योग विश्व के प्राचीनतम उद्योगों में से एक है। 18वीं सदी की औद्योगिक क्रांति तक सूती वस्त्र हस्तकताई तकनीकों एवं हथकरघों से बनाया जाता था। बच्चों, हथकरघे क्या होते हैं? आपने देखा होगा, बुनकर जो है हाथों से बुनते हैं, हाथों से कताई करते हैं। तो प्राचीन समय में सारे कार्य हाथों से किए जाते थे। भारत में 18वीं सदी में पावर लूम ने पहले ग्रेट ब्रिटेन में और बाद में विश्व के अन्य दूसरे देशों में सूती वस्त्र उद्योगों के विकास को आगे बढ़ाया। आज भारत, चीन, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका सूती वस्त्र के महत्वपूर्ण उत्पादक हैं। भारत में अच्छी गुणवत्ता के सूती वस्त्र उत्पादन करने की गौरवपूर्ण परंपरा रही है।
ब्रिटिश शासन से पूर्व हाथ से कते और हाथ से बुने हुए वस्त्रों का एक विस्तृत भारतीय बाजार था। ढाका का मलमल, मसूलीपट्टनम की छींट, कालीकट के कैलिको तथा बुरहानपुर, सूरत व बड़ौदरा के सुनहरी जरी के काम वाले सूती वस्त्र गुणवत्ता और डिजाइनों के लिए विश्वविख्यात थे। लेकिन हाथ से बने होने के कारण सूती वस्त्र का उत्पादन महँगा और बनने में अधिक समय लेता था। इसीलिए परंपरागत सूती वस्त्र उद्योग पश्चिम के नए वस्त्र मिलों से प्रतिस्पर्धा नहीं कर सके, जो सस्ते व अच्छे गुणवत्ता वाले वस्त्रों का निर्माण करते थे। पहला सफल आधुनिक वस्त्र मिल मुंबई में अठारह ईस्वी में स्थापित किया गया। कोष्ण आर्द्र जलवायु, मशीन आयात के लिए पतन, कच्चे माल की उपलब्धता और दक्ष श्रमिक इस प्रदेश में इस उद्योग के द्रुत फैलाव में सहायक रहे। बच्चों, क्या आप जानते हो देश में प्रथम वस्त्र का उद्योग 1818 में कोलकाता के समीप फोर्ट गैलेस्टर में स्थापित हुआ, लेकिन कुछ समय बाद ये बंद हो गया। इसीलिए हम अपना सफल आधुनिक वस्त्र मिल मुंबई में अठारह को ही मानते हैं। प्रारंभ में ये उद्योग महाराष्ट्र और गुजरात राज्य में अनुकूल आर्द्र जलवायु के कारण पनपा, लेकिन वर्तमान में आर्द्रता कृत्रिम रूप से उत्पन्न की जा सकती है और कच्ची कपास शुद्ध होती है एवं वस्त्र उत्पादन प्रक्रिया में इसका वजन कम नहीं होता। इसीलिए ये उद्योग भारत के विभिन्न भागों में फैल गया है। कोयम्बटूर, कानपुर, चेन्नई, अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, लुधियाना, पुडुचेरी और पानीपत कुछ अन्य महत्वपूर्ण केंद्र हैं। आओ बच्चों, हम अहमदाबाद की बात करते हैं। अहमदाबाद गुजरात में साबरमती नदी के तट पर स्थित है। अठारह में यहाँ पहली सूती मिल स्थापित हुई थी। ये यथाशीघ्र ही मुंबई के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा वस्त्र निर्माता नगर बन गया। अहमदाबाद को प्रायः भारत का मानचेस्टर कहा जाता है। अनुकूल अवस्थिति कारक अहमदाबाद में सूती वस्त्र उद्योग के विकास में सहायक थे। अहमदाबाद कपास उत्पन्न करने वाले क्षेत्र के केंद्र में स्थित है। यहाँ कच्चा माल आसानी से उपलब्ध होता है।
आर्द्र जलवायु कताई और बुनाई के लिए आदर्श जलवायु है। सपाट भूभाग और भूमि की आसानी से उपलब्धता मिलों की स्थापना में उपयुक्त है। गुजरात और महाराष्ट्र राज्य की घनी आबादी इस उद्योग को कुशल और अर्धकुशल श्रमिक उपलब्ध कराते हैं। सुविकसित सड़कें और रेल मार्गों का जाल सूती वस्त्र को देश के विभिन्न भागों में आसानी से पहुँचने में मदद करता है। इस तरह इसकी बाजार तक सरल पहुँच उपलब्ध है। नज़दीक में मुंबई पतन इसे मशीनों का आयात करने और सूती वस्त्र के निर्यात की सुविधा प्रदान करता है। तो बच्चों, ये सभी कारक जो हैं ये बताते हैं कि अहमदाबाद जो है सूती वस्त्र मिल उद्योग के लिए सबसे सही जगह है। परंतु हाल के वर्षों में अहमदाबाद के सूती मिलों की कुछ समस्याएँ हैं। बहुत से मिल बंद हो चुके हैं। देश में नए वस्त्र केंद्रों का विकास और अहमदाबाद के मिलों में मशीन प्रौद्योगिकी का नवीकरण ना होना इसका प्रमुख कारण है। बच्चों, आपको मैं एक क्रियाकलाप देती हूँ। आप सभी दर्जी की दुकान में जाकर विभिन्न प्रकार के कपड़ों के टुकड़े इकट्ठा करना, जैसे सूती, रेशमी और कृत्रिम रेशे और ऊनी कपड़ों वाले वस्त्रों को इकट्ठा करके उन्हें वर्गीकृत करना और उनमें अंतर देखना, ये आपका क्रियाकलाप है। बच्चों, अब मैं आपको विश्व के मानचित्र पर ले जाती हूँ। विश्व के मानचित्र में ओसाका जापान का एक महत्वपूर्ण वस्त्र निर्माण केंद्र है। जिस तरह से अहमदाबाद को भारत का मानचेस्टर कहा जाता है, उसी तरह से ओसाका को जापान का मानचेस्टर कहा जाता है। ओसाका में सूती वस्त्र उद्योग का विकास कई भौगोलिक कारणों से हुआ है। ओसाका के चारों ओर का विस्तृत मैदान सूती वस्त्र मिलों के विकास के लिए आसानी से भूमि की उपलब्धता सुनिश्चित करता है। कोष्ण आर्द्र जलवायु कताई व बुनाई के लिए बहुत ही उपयुक्त है। योडो नदी मिलों के लिए पर्याप्त जल उपलब्ध कराती है। श्रमिक आसानी से उपलब्ध हैं। पतन की अवस्थिति कच्चे माल को आयात करने और वस्त्रों को निर्यात की सुविधा उपलब्ध कराती है। ओसाका का वस्त्र उद्योग पूर्णतः आयातित कच्चे माल के रूप में निर्भर है। कपास मिस्र, भारत, चीन और यूएसए से आयात किया जाता है, क्योंकि जापान में कपास अधिक मात्रा में उपलब्ध नहीं है। वे इसे पूरी तरह से इन देशों से आयात कर कर मंगवाते हैं और मंगवाने के बाद अपने उद्योगों में इससे वस्त्र बनाते हैं। परिष्कृत उत्पाद अधिकांशतः निर्यात किया जाता है।
उच्च गुणवत्ता और कम मूल्य की वजह से उसका एक अच्छा बाजार है। यद्यपि देश का ये एक महत्वपूर्ण उद्योग है, लेकिन हाल ही में ओसाका के सूती वस्त्र उद्योगों का स्थान अन्य उद्योगों ने, जैसे लौह इस्पात, मशीनरी, जहाज रानी, ऑटोमोबाइल, विद्युत उपकरण और सीमेंट लेते जा रहे हैं। आओ बच्चों, हम विश्व के मानचित्र में सूती वस्त्र उद्योगों को देखें। बच्चों, ये है पाँच पॉइंट दस। इसमें प्रमुख सूती वस्त्र विनिर्माण प्रदेश दिखाए गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जहाँ जहाँ आपको कपास के फूल नज़र आ रहे हैं वो क्षेत्र सूती वस्त्र विनिर्माण के प्रमुख प्रदेश हैं। जैसे हमारे भारत में आप देख सकते हो, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य भारत व दक्षिण भारत में आपको ये दिख रहे हैं। उसी तरह से जापान, क्योंकि अभी हमने देखा ओसाका को कि उसे मानचेस्टर कहा जाता है, उसी तरह से हमारे अहमदाबाद को भी भारत का मानचेस्टर कहा जाता है। तो बच्चों, यहाँ पर आपको उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका के आसपास, यूरोप और एशिया में इस तरह के फूल दिख रहे हैं और अफ्रीका में भी बिल्कुल नीचे की तरफ आप देख सकते हैं। आओ बच्चों, अब हम प्रश्न उत्तर शुरू करते हैं। तो बच्चों बताओ, निम्न में से कौन सा शहर जापान का मानचेस्टर के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है टोक्यो, ओसाका, योकोहामा, नागासाकी। सही उत्तर है ओसाका। अगला प्रश्न, निम्न में से किसे भारत का मानचेस्टर कहा जाता है? ऑप्शन है सूरत, कोलकाता, अहमदाबाद, तमिलनाडु। सही उत्तर है अहमदाबाद। अगला प्रश्न, देश का प्रथम वस्त्र उद्योग कहाँ पर स्थापित किया गया था? ऑप्शन है सूरत, अहमदाबाद, कोलकाता, मुंबई। सही उत्तर है कोलकाता। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से प्राकृतिक रेशे हैं? ऊन, सिल्क, लीनन, रेयान। सही उत्तर है ऊन, सिल्क, लीनन। अगला प्रश्न, भारत में सर्वप्रथम लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक। सही उत्तर है झारखंड। अगला प्रश्न, लोहा इस्पात उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होते हैं। ऑप्शन है लौह अयस्क, कोयला, चूना पत्थर, बॉक्साइट। सही उत्तर है लौह अयस्क, कोयला, चूना पत्थर।
अगला प्रश्न, कपास उद्योग मुंबई में तेजी से क्यों विकसित हुआ है? उत्तर है, उष्ण और आर्द्र जलवायु, मशीन आयात के लिए पतन की उपलब्धता, कच्चे माल की उपलब्धता, दक्ष श्रमिकों की उपलब्धता। बच्चों, अगला प्रश्न, अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर क्यों कहा जाता है? उत्तर है, कच्चे माल की उपलब्धता के कारण, सपाट भूभाग और भूमि की आसानी। तीसरा, आर्द्र जलवायु। चौथा, कुशल और अर्धकुशल श्रमिक। पांचवा, सुविकसित सड़कें और रेल मार्ग का जाल। छठा, बाजार की उपलब्धता। और सातवां, मुंबई पतन की नज़दीकी। अगला प्रश्न, Tata iron and steel company Jamshedpur में स्थापित करने के क्या कारण हैं? उत्तर है, प्रथम, बंगाल नागपुर रेल मार्ग की निकटता। दूसरा, लौह अयस्क, कोयला और मैंगनीज निक्षेपों की निकटता। तीसरा, कोलकाता जैसे विशाल बाजार की उपलब्धता। चौथा, खरकई और स्वर्णरेखा नदियों से पर्याप्त जल की आपूर्ति। पांचवा, सरकारी प्रोत्साहन से पर्याप्त पूंजी। तो बच्चों, आपको ये पाठ समझ आ गया होगा। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको हमारा ये पाठ उद्योग अच्छे से समझ आया होगा और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं आपके विषय को और अधिक सरल बनाने की। तो बच्चों, इस पाठ में उद्योगों के कारक, उद्योगों के वर्गीकरण व प्रमुख उद्योगों की चर्चा हमने की और आपको पता चला कि हमारे भारत के दो प्रमुख उद्योग लौह और इस्पात व सूती वस्त्र उद्योग बहुत ही प्राचीन समय से चले आ रहे थे और हमारा जो नया उद्योग था वो था सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग। तो बच्चों, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए, धन्यवाद।